नमस्कार दोस्तों, मैं रवि आपका स्वागत करता हूँ अपने YouTube channel iconic India में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में एक खास जानकारी आपको देने वाला हूँ पाँच रुपए के कॉपर निकल के सिक्के की। मेरे हाथ में जो सिक्का आप देख रहे हैं दोस्तों, ये है एक स्मारक सिक्का कॉमेमोरेटिव कॉइन। लेकिन क्यों इस सिक्के की वैल्यू सात हज़ार रुपये है, वो भी आज की इस वीडियो में आपको समझाने वाला हूँ। ये सिक्का एक ऑक्शन में भी बिक चुका है आज से कुछ साल पहले साढ़े पाँच हज़ार रुपये की कीमत में। वही सिक्का मेरे हाथ में आप ये देख रहे हैं, सेम वही सिक्का जो ऑक्शन में बिक चुका है। दोस्तों, इस वीडियो को पूरा अंत तक आपको जरूर देखना चाहिए, क्योंकि ऐसे सिक्के आपको भी मिल सकते हैं आम चलन से, जनरल सर्कुलेशन से। बस आपकी सिक्कों पर थोड़ी स्टडी मजबूत होनी चाहिए, आपको सिक्के की पहचान करना आना चाहिए कि सिक्का normal है या वैल्यूबल है। दोस्तों, ये है 9 ग्राम वजन का सिक्का कॉपर निकल का। ये कॉइन की ओवर साइड है। अब ये रेयर क्यों है, क्यों ये सिक्का सात हज़ार रुपये की कीमत रखता है, उसके पीछे जो कारण है वो तब पता चलेगा जब हम इस सिक्के को ऐसे घुमा कर देखेंगे। अब कलेक्टर्स काफ़ी सारे समझ गए होंगे कि ये सिक्का किस वजह से महँगा है। दोस्तों, ये है पाँच रुपये का कॉपर निकल का 9 ग्राम वजन का सन 2006 का सिक्का महात्मा बसवेश्वर का। नीचे यहाँ पर देखेंगे पोर्ट्रेट के नीचे तो डायमंड का मिंट मार्क बना हुआ है। हालाँकि इस सिक्के पर 2006 कहीं भी मेंशन नहीं होता है, लेकिन ये सिक्के 2006 में इशू किए गए सिर्फ मुंबई मिंट की तरफ से। ये सिक्के स्टेनलेस स्टील में भी देखने को मिलते हैं और कॉपर निकल में भी। लेकिन दोस्तों, मेरे हाथ में जो सिक्का आप देख रहे हैं ये कोई normal या साधारण सिक्का नहीं है। ये एक रेयर कैटेगरी का परफेक्ट सिक्स ओ क्लॉक का सिक्का है। जब हम इस सिक्कों को ऐसे घुमाएँगे तो पोर्ट्रेट बिल्कुल सिक्स ओ क्लॉक की तरफ रोटेशन में आ जाता है। ये जो कॉइन होल्डर आप देख रहे हैं ये रोटेशन वाले सिक्कों के लिए ही स्पेशली बनाए जाते हैं, जिसमें हमें सिक्कों का क्लॉकवाइज रोटेशन का पता चल जाता है क्या सिक्के में कितना रोटेशन है। हालाँकि सिक्स ओ क्लॉक का सिक्का सबसे महँगा होता है रोटेशन में, लेकिन three o'clock nine o'clock के भी सिक्के महँगे होते हैं अगर वो आपको स्मारक सिक्कों में मिल जाते हैं। मैंने अपनी वीडियो में काफ़ी बार आपको समझाया है कि स्मारक सिक्कों में अगर आपको परफेक्ट सिक्स ओ क्लॉक का रोटेशन का कोई सिक्का मिल जाता है, चाहे वो स्टेनलेस स्टील का सिक्का हो या कॉपर निकल का हो, तो उसकी वैल्यू कई गुना बढ़ जाती है। अब जैसे ये सिक्का आप देख रहे हैं मेरे हाथ में महात्मा बसवेश्वर का, तो ये एक वेरी rare coin है। ये इतनी आसानी से नहीं मिलेगा, क्योंकि नॉर्मली आप महात्मा बसवेश्वर के सिक्के अगर आपके पास पड़े हों, चाहे कितने भी पड़े हों, पचास सौ पाँच सौ कितने भी, तो आप उन सभी सिक्कों को जब चेक करेंगे तो आपको पता चलेगा कि ये सिक्स ओ क्लॉक का सिक्का कोई साधारण सिक्का नहीं है, यानी कि ये इतनी आसानी से नहीं मिलेगा।
मिंट की तरफ से बाय मिस्टेक ऐसे सिक्के बाहर आ जाते हैं। और मेरे हाथ में जो सिक्का आप देख रहे हैं ये बड़ा शार्प सिक्का है, इसकी एज जो है हाथों में वो चुभ रही है। अगर आप साइड से देखेंगे तो इसमें दांते दिखाई देंगे आपको एज की तरफ। ये देखिए, ये जहाँ पर दांते दिखाई देंगे जिससे इसकी एज की शार्पनेस पता चलती है। ऐसे हम एज की तरफ हाथ लगाते हैं तो सिक्का ये चुभता है एज की तरफ से, क्योंकि इसमें शार्पनेस है एज में, क्योंकि सिक्का परफेक्ट यूएनसी कंडीशन का सिक्का है, इस वजह से ऐसा हो रहा है। स्क्रीन पर जो मैं आपको डिटेल दिखा रहा हूं, ये एक ऑक्शन की डिटेल है। कुछ साल पहले ये सिक्का साढ़े पाँच हज़ार रुपये की कीमत में भी बिक चुका है एक ऑक्शन में। अगर आप गूगल पे सर्च करेंगे तो डिटेल आपको भी मिल जाएगी। तो कुछ साल पहले जब ये सिक्का साढ़े पाँच हज़ार रुपये की कीमत में बिक चुका है, सिक्स ओ क्लॉक रोटेशन का सिक्का कॉपर निकल का, तो अभी तो इसकी वैल्यू काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुकी है। और मेरे हाथ में जो सिक्का आप देख रहे हैं ये परफेक्ट यूएनसी कंडीशन का सिक्का है। परफेक्ट यूएनसी कंडीशन में अगर ऐसे सिक्स ओ क्लॉक के सिक्के मिल जाए, महात्मा बसवेश्वर का सिक्का तो ऑलरेडी ऑक्शन में बिक चुका है, तो ये सिक्का अपने आप में कीमत रखता है इस समय सात हज़ार रुपये तक। सिक्का यूएनसी कंडीशन में होना चाहिए। ऐसे सिक्के आपको आम चलन से भी मिल सकते हैं, लेकिन किस्मत वाले व्यक्ति को ही मिलेंगे। आम चलन से आपको fine, very fine, extra fine जैसी कंडीशन के सिक्के मिल सकते हैं, उसी हिसाब से उनकी कीमत होगी। लेकिन मेरे पास जो सिक्का है ये यूएनसी कंडीशन का सिक्का है, इस वजह से अभी इसकी कीमत वर्तमान में कम से कम सात हज़ार रुपये या साढ़े सात हज़ार रुपये तक जाएगी, क्योंकि यूएनसी कंडीशन में ऐसे सिक्के मिलने बहुत मुश्किल होते हैं। स्क्रीन पर जो मैं ऑक्शन की डिटेल आपको दिखा रहा हूँ, ये ऑक्शन कुछ साल पहले लगा, जिसमें ये सिक्का साढ़े पाँच हज़ार रुपये की कीमत में नीलाम हुआ। अब जो सिक्के ऑक्शन में लगाए जाते हैं वो साधारण सिक्के तो होते नहीं हैं, वो रेयर कैटेगरी के सिक्के ही होते हैं। और मैंने तो आपको काफ़ी बार अपनी वीडियो के माध्यम से बताया है, क्या स्मारक सिक्कों में अगर आपको रोटेशन मिल जाता है तो वो सिक्का आपका हो जाता है वेरी rare. Coin होल्डर में देखिए सिक्का मैंने रखा हुआ है और क्लॉकवाइज ये कॉइन होल्डर होते हैं जिसमें हमें रोटेशन का पता चलता है। One o'clock, two o'clock ऐसे जो रोटेशन होते हैं या eleven o'clock, ten o'clock, ये normal होते हैं, इनकी वैल्यू ज़्यादा नहीं होती है, कम होती है बहुत। लेकिन three o'clock, nine o'clock की वैल्यू थोड़ी ज़्यादा होती है और सबसे ज़्यादा वैल्यू होती है सिक्स ओ क्लॉक के रोटेशन की, क्योंकि इसमें सिक्का पूरा उल्टा हो जाता है, इस वजह से इन सिक्कों की वैल्यू ज़्यादा होती है। तो ये सिक्का एक ऑक्शन में साढ़े पाँच हज़ार रुपये कीमत में बिक चुका है कुछ साल पहले, और वर्तमान में इस सिक्के की कीमत काफ़ी ज़्यादा है। जो normal सिक्के आते हैं महात्मा बसवेश्वर के कॉपर निकल के, वो स्कार्स की कैटेगरी के होते हैं, जिनकी कीमत तीस रुपये से लेकर सौ रुपये तक होती है। लेकिन ये सिक्स ओ क्लॉक का रोटेशन का जो सिक्का है ये सात से साढ़े सात हज़ार रुपये की कीमत अपने आप में रखता है।
दोस्तों, आज की ये वीडियो जानकारी कैसी लगी नीचे कमेंट करके बताना, और ये भी बताना क्या आपके कलेक्शन में महात्मा बसवेश्वर के ऐसे कोई रोटेशन वाले सिक्के हैं या कोई इसके अलावा कोई स्मारक सिक्का है आपके पास रोटेशन में, और क्या वो आपको आम चलन से मिला या आपने खरीदा किसी कॉइन डीलर से, किसी कॉइन एग्जीबिशन से या किसी ऑनलाइन प्लेटफॉर्म से, वो भी नीचे कमेंट करके बताना। सभी के कमेंट रीड करूंगा, रिप्लाई करूंगा। दोस्तों, आज के इस वीडियो को मैं यही खत्म करता हूं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।